नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, यदि आप बिहार से हैं और अपना क्लास टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट को download करना चाहते हैं तो दोस्तों इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही ईज़िली download कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और प्ले स्टोर को खोल लेनी है। उसके बाद दोस्तों आपको डिजी लॉकर ऐप को सर्च कर लेना है और इसे download कर लेना है। उसके बाद साथियों इसे आपको ओपन करनी पड़ेगी और ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे साथियों आपको गेट स्टार्टेड का बटन देखने को मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। दो ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, एक साइन इन का, दूसरा क्रिएट अकाउंट का। आपको क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद एक अकाउंट आपको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। आपको पूरा नेम यहाँ पे डालना है, जिस प्रकार से आपका आधार कार्ड में नाम होगा वही नाम यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी जेंडर को सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ मोबाइल नंबर डाल दें और यहाँ पे अपनी इच्छा के अनुसार से छः डिजिट का पिन कोड डाल लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दें और यहाँ पे आधार नंबर को फिल कर दें। उसके बाद साथियों यहाँ पे सबमिट का बटन दिया गया है, सो सबमिट वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं दोस्तों आपको जो है वो सीधा तौर पे डिजी लॉकर ऐप में रीडायरेक्ट कर दिया जाता है। दोस्तों डिजी लॉकर ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह से होता है। आपको नीचे चार ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, एक होम का, दूसरा सर्च का, तीसरा इश्यूड का, चौथा मेन्यू का। आपको सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद साथियों यहाँ पे स्टेट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। देख पा रहे होंगे स्टेट का ऑप्शन यहाँ पे है। इसमें से बिहार स्टेट को आपको चुन लेना है। बिहार का लोगो भी बना हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर क्लिक कर लेनी है और यहाँ पे देखिए class tenth provisional certificate लिखा गया है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों आपका नेम और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिकली आ जाएगा क्योंकि आपने इसे आधार कार्ड के साथ में फेच करवाया है। उसके बाद यहाँ पे रोल कोड डाल दें और यहाँ पे रोल नंबर, सेलेक्ट ईयर का ऑप्शन है दोस्तों और यहाँ पे तीर का निशान है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और आपको अपना वर्ष चुन लेना है जिस भी वर्ष आपने अपना मैट्रिक का एग्ज़ाम दिया है। उसके बाद गेट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है दोस्तों, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप गेट डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं आपका डॉक्यूमेंट दोस्तों download हो जाता है और इसे चाहे तो आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर दोस्तों उसे मोबाइल के अंदर सेव करके रख सकते हैं। दोस्तों आपके घर में जो डॉक्यूमेंट्स होगा क्लास टेंथ का provisional certificate, उसका वैल्यू और जो आपने डिजी लॉकर से download किया है उसका वैल्यू दोनों बराबर ही है। आप इसका उपयोग हर प्रत्येक जगह पे कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।